दुमका भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री babulal marandi ने राज्य में हो रहे उथल पुथल को लेकर कहा कि राज्यपाल विधि सम्मत कार्रवाई करने की मांग की है। पूर्व मुख्यमंत्री babulal marandi ने hemant soren मुख्यमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा कि राज्य में सीएम बनाने को लेकर मजाक हो रहा है। ED द्वारा लगातार दिए गए समन से cm hemant soren क्यों भाग रहे हैं, उन्हें उनका जवाब देना चाहिए। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री babulal marandi ने दुमका के परिसदन में प्रेस वार्ता कर वर्तमान समय में झारखंड में चल रही राजनीति उथल-पुथल को लेकर कई सवाल खड़े किए। पूर्व सीएम babulal marandi ने कहा कि सरकार गठन के बाद सरकार के पास कम समय बची है, ऐसे में लीगली सरकार बनाना संभव नहीं है। उन्होंने महाराष्ट्र राज्य का हवाला देते हुए कहा कि इस राज्य में अब एक साल से कम कार्यकाल हेमंत सरकार का बचा है। जिस तरह से लगातार खबर आ रही है कि राजनीतिक गतिविधि को देखते हुए कल गांडे विधायक सरफराज अहमद ने विधायक पद से इस्तीफा दे दिया है, जो सोची समझी राजनीति के तहत जनरल सीट से cm hemant soren की पत्नी कल्पना सोरेन के लिए खाली किया गया है, उस पर विचार करने की आवश्यकता है। बीजेपी इस मामले में झारखंड राज्य के राज्यपाल से मिलकर पत्र सौंपेंगी, जिसे यह मांग होगी कि अगर किसी तरह का यह परिस्थिति उत्पन्न होती है तो सरकार का एक साल से कम समय बच रहा है, जिसमें उपचुनाव नहीं कराया जा सकता है और राज्यपाल को इस तरह की चीजों पर विधि सम्मत सलाह लेकर ही निर्णय लेनी चाहिए।
इसी प्रकार से करना रफा दफा, तो मेरा आज भी कहना है कि इस प्रकार के मामला आप छोड़ दीजिए जुडिशरी कमीशन को। पुलिस विभाग में भी कई एक अच्छे ऑफिसर हैं जो कभी ज़िंदगी में लोग अपने लिए पद और के लिए लोगों ने पैरवी नहीं की, मैं व्यक्तिगत रूप से जानता हूँ। तो हमने कहा था कि भाई मुरारी लाल मीणा है, अनिल पाल्टा है, ऐसे लोगों की अध्यक्षता कमेटी बना करके और जांच करा दे, और वो लोग जो फैक्ट और फाइंडिंग देंगे उसके बाद अगर मेरी बातें गलत हो जाएगी तो फिर जो हमको कहेगा कि मैं सजा भुगतने को तैयार हूँ। लेकिन कम से कम राज्य में जिस प्रकार से जो गड़बड़ी हो रहा है ये तो इनको रोकनी चाहिए। तो हम कह रहे थे कि सभी काम ये असंवैधानिक ही काम कर रहे हैं। अभी भी आप सब ने देखा होगा कि जब मुख्यमंत्री को लगा कि आप तो हम जेल जाने के अब करीब के रास्ते पर हैं, तो मैंने देखा कि एक विधायक को गांडे से जो विधायक सरफराज अहमद से उनको रिजाइन कराया। संभवतः वो पत्नी को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हो, क्योंकि उनको पता है कि रिजर्व सीट में वो लड़ा नहीं सकती है। रिजर्व सीट में जो कि उड़ीसा के डोमिसाइल है, यहाँ उनको नहीं मिल सकता है। पिछले दिनों भी आप सबने देखा होगा कि मुखिया के चुनाव में भी जो बाहर से बहू बन करके आई झारखंड राज्य के बाहर से, वो चुनाव नहीं लड़ सके वहाँ पर या उस क्षेत्र में।
तो विधायक बनना तो मुश्किल है। और अभी-अभी ओबीसी को लेकर के हाई कोर्ट का, रांची हाई कोर्ट का ही एक निर्णय आया है कि भाई वो कोई भी रिजर्व आरक्षण की वो सुविधा वो यहाँ नहीं ले सकते। तो उनको इस बात की पता, इस कारण से उन्होंने रिजाइन कराया, बागी कराया। लेकिन अभी आप सब लोगों के खाली जानकारी के लिए आप देखेंगे कि महाराष्ट्र के हाई कोर्ट का डिसीजन है कि आप तो एक साल से भी कम बचा है विधानसभा की, तो हमें लगता है कि ये दूसरी बड़ी गलती वो करेंगे hemant soren जी।
ब्यूरो रिपोर्ट, Sabrang Samachar.